Hello friends, welcome back on my YouTube channel. दोस्तों आज की इस Video me mai apko instagram की मैसेज सेटिंग के बारे में बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप instagram पर आने वाले मैसेजेस को कंट्रोल में कर सकते हो। Video को दोस्तों एंड तक देखना, तभी आपको सब कुछ समझ में आएगा। तीन चार सेटिंग आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए। सबसे पहली सेटिंग के बारे में बात करते हैं। आपको करना क्या है, थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, प्रोफाइल पे सेटिंग पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको प्राइवेसी पे क्लिक करना है, जहां पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है, मैसेजेस का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों मेन सेटिंग स्टार्ट होती है हमारी। सबसे पहली सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ, ये सबसे मेन सेटिंग है, your follower on Instagram. मतलब जो लोग आपको फॉलो करके आपको मैसेज करते हैं उनका मैसेज अगर आपका जहाँ पे टिका है मैसेज रिक्वेस्ट पे तो उनका मैसेज मैसेज रिक्वेस्ट में आएगा। अगर आप जहाँ पे क्लिक करते हो do not receive request, तो जब तक आप उस पर्सन को फॉलो नहीं करोगे वो आपको मैसेज नहीं कर सकता, ना ही आपको उस पर्सन का मैसेज देखेगा, मतलब वो कर ही नहीं पाएगा, ठीक है। ये सेटिंग मैंने आपको समझा दी। उसके बाद सेकंड नंबर पे जो सेटिंग आ जाती है दोस्तों, सेम फेसबुक पे है। अगर आपका अकाउंट फेसबुक से कनेक्ट है तो जहाँ पे भी सेम ही सेटिंग है, ठीक है। उसके बाद सेकंड नंबर पे जो सेटिंग आती है people with your phone number, ठीक है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, जहाँ पे भी सेम ही सेटिंग है, ठीक है। अगर आप मैसेज रिक्वेस्ट रिसीव करना चाहते हो तो जहाँ पे क्लिक करना है। अगर आप चाहते हो कि मैसेज रिक्वेस्ट ना आए, मतलब जिन लोगों के पास आपका फ़ोन नंबर है वहाँ पे पता चल जाता है कि इस फ़ोन नंबर पे ये वाला अकाउंट चल रहा है, ठीक है, जहाँ पे भी आपको सेम सेटिंग देखने को मिलती है। उसके बाद दोस्तों थोड़ा सा नीचे आओगे, जैसे ही अदर ऑन फेसबुक, फेसबुक पे यही सेटिंग है, ठीक है, अगर आपका कनेक्टेड है तभी, ठीक है। अदर ऑन instagram, जहाँ पे दोस्तों अदर पीपल मतलब अननोन पर्सन जिनको आप नहीं जानते, अगर वो मैसेज आपको करते हैं तो अगर आप चाहते हो कि उनकी मैसेज रिक्वेस्ट में आए तो आपको जहाँ पे क्लिक करना है। अगर आप चाहते हो किसी अननोन पर्सन का मैसेज जो है आपको ना दिखे, ना ही वो आपको कर पाए, तो आपको do not receive request पे क्लिक करना है। मतलब जब तक आप उसको फॉलो नहीं करोगे वो आपको मैसेज नहीं कर पाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको मेन मैं दो सेटिंग और बताने वाला हूँ। आपको करना क्या है, अगर आपने यहाँ जहाँ पे मैसेज रिक्वेस्ट पे क्लिक किया हुआ है तो आपको जहाँ पे एक सेटिंग मिलेगी, आपको दोस्तों जहाँ पे रिक्वेस्ट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करते हो दोस्तों जहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा हिडन रिक्वेस्ट का, मतलब जो स्पैम मैसेजेस होते हैं लिंक्स वाले, जहाँ फिर कोई स्पैम instagram को लगता है कि जी पर्सन स्पैम कर सकता है, तो वो इसमें काउंट होते हैं, ठीक है। जहाँ पे जैसे जीरो लिखा हुआ है, जहाँ पे उसकी रिक्वेस्ट आती है, जहाँ पे भी आप सेटिंग कर सकते हो, मैनेज हिडन पे आपको क्लिक करना है और जहाँ पे इसको ऑन करना है, ठीक है। इससे होगा क्या, आपको जो मैसेज दिखेगा, ठीक है, रिक्वेस्ट में आएगा। अगर आप इसको ऑफ कर दोगे तो डायरेक्ट आएगा, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आना है आपको, अगर आप हाइड करना चाहते हो मैसेज रिक्वेस्ट को जहां से कर सकते हो। तो दोस्तों मैंने instagram की आपको मेन मेन सेटिंग के बारे में बता दिया है। अगर इसके अलावा भी आपका कोई क्वेश्चन है तो मुझे instagram पे मैसेज करके पूछ सकते हो। नीचे आईडी का लिंक दिया गया है। Thank you.